नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल GYAN GURU ACADEMY में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Class 11th के लिए CHS exam जो होने वाला है, 11th के बच्चों के लिए chemistry का जो हम इस समय पढ़ रहे हैं चैप्टर, चैप्टर नंबर 8 हम पढ़ेंगे। इसके पहले हमने 7 चैप्टरों को अच्छी तरह से कंप्लीट कर लिया है। अभी तक आपने वो वीडियो जो नहीं देखी है तो जाके उसे आप प्ले लिस्ट से देख लीजिए। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं आप लोग का 8वां चैप्टर, जिसका नाम है धातु एवं अधातु। इसे हम अंग्रेजी में कहेंगे metal एंड nonmetal. क्या कहेंगे बच्चों? धातु और अधातु, metal एंड nonmetal. एक चीज़ आप लोग को बताना चाहूँगा कि हमारे इस चैनल पे ncert की सभी किताबों को पढ़ाया जाता है, वो 6 से लेकर 12 तक की। अगर अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि किसी भी क्लास की वीडियोज को आप मिस न कर सकें। जो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा उस क्लास को ज़रूर कीजिए ताकि आपकी साइंस, इंग्लिश, math जो सब्जेक्ट्स हैं अच्छी हो सके। तो आइए शुरू करते हैं धातु एवं इसके भौतिक गुणधर्म से। सबसे पहला पॉइंट है धातु और उसके भौतिक गुणधर्म। अपने शुद्ध रूप में धातु की सतह चमकदार होती है। जब धातु होता है अपने शुद्ध रूप में तो उसकी सतह जो होती है चमकदार होती है। धातु के इस गुणधर्म को धात्विक चमक कहते हैं। जिस गुण के कारण वह चमकता है इसको हम धात्विक चमक कहते हैं। धातुएं सामान्यतः कठोर होती हैं। प्रत्येक धातु की कठोरता अलग-अलग होती है। जितनी भी धातुएं होती हैं सबकी कठोरता अलग-अलग होती है, ठीक है। कुछ धातुओं को पीटकर पतली चादर बनाया जा सकता है। तो धातु के इस गुण को आघातवर्धता कहते हैं। किसी धातु को अगर हम पीटते गए, मान लीजिए कि ये आपकी एक धातु, इसको आप हथौड़े से वार करते जाओगे, क्या करोगे, हथौड़े से वार करोगे बच्चों इस पे, ठीक है, हैमर से जब आप वार करोगे इस पे तो ये क्या होगा, एक तरह से पतला होता चला जाएगा और पतली चादर बन जाएगी। तो जब कुछ किसी धातु को पीट कर क्या होता है, पतली चादर के रूप में बनाया जा सकता है, तो धातु के इस गुण को आघातवर्धनता कहते हैं। सोना तथा चांदी सर्वाधिक आघातवर्ध्य धातुएं हैं, इनको आसानी से बनाया जा सकता है। धातु के पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को तन्यता कहा जाता है। किसी धातु को पतले तार के रूप में आप इस तरह से खींचते जाओगे तो इनमें क्या होता है बच्चों, इसकी खींचने की क्षमता को हम तन्यता कहते हैं। और सो, सोना सबसे अधिक तन्य धातु है। 1 ग्राम सोने से 2 किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है। अगर 1 ग्राम सोना है तो उससे लगभग 2 किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है। इसलिए सबसे ज़्यादा अगर कोई तन्य धातु है, सबसे अधिक तन्य धातु है तो वह है सोना। अब नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें बच्चों, उस धातु ऊष्मा के सुचालक होते हैं तथा इसका गलनांक बहुत अधिक होता है। ये ऊष्मा के सुचालक होते हैं और इनका गलनांक भी बहुत अधिक होता है। जब धातुएं किसी कठोर सतह से टकराती हैं तो आवाज़ उत्पन्न होती है जिसे ध्वनिक कहते हैं। क्या कहते हैं? ध्वनिक कहते हैं।
अब देखिए अधातुओं के गुण, अधातुओं एवं इसके भौतिक गुणधर्म। देखिए अधातु और इसके भौतिक गुणधर्म, ऐसे तत्व जो भी भौतिक गुण में धातुओं से अलग होते हैं, जो धातुओं का गुण है उनसे अलग होते हैं, अधातु कहलाते हैं। कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, गंधक जैसे तत्व अधातु के उदाहरण हैं। अधातुओं में कोई विशेष चमक नहीं पाई जाती है। ग्रेफाइट एवं आयोडीन इसके अपवाद हैं, इनमें चमक भी पाई जाती है और अधातु भी हैं। अधातु सामान्यतः भंगुर होती हैं और हथौड़े से पीटने पर चूर चूर हो जाती हैं। ये न तो आघातवर्ध्य होती है और न ही तन्य होती हैं। अधातु ऊष्मा की कुचालक होती हैं। अधातु जो होती हैं उसमें वह ऊष्मा की कुचालक होती हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, अधातुओं की आप अधातुओं का अपेक्ष घनत्व तो कम होता है, अर्थात ये हल्की होती हैं। कार्बन ऐसी अधातु है जो विभिन्न रूपों में विद्यमान रहती है, प्रत्येक रूप को अपररूप कहते हैं। हीरा कार्बन का अपररूप है। यह सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है एवं इसका गलनांक तथा क्वथनांक बहुत अधिक होता है। इसका गलनांक व क्वथनांक बहुत ही अधिक होता है। क्लियर हो गया बच्चों? चलिए जब इतना समझ गए तो अब अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट क्या है, बताया जा रहा है कि कार्बन का एक अन्य अपरूप ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है। कार्बन का एक और क्या होता है बच्चों, अपरूप होता है जिसे ग्रेफाइट कहते हैं, विद्युत का सुचालक होता है। क्षारीय धातु जैसे कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम इतनी मुलायम होती है कि इनको चाकू से भी काटा जा सकता है। इनका घनत्व तथा गलनांक कम होता है। ठीक है, सोडियम को, पोटेशियम को, लिथियम को, ये जितने भी धातुएं हैं इनको चाकू से भी काटा जा सकता है, ये इतनी मुलायम होती हैं। एक नंबर के क्वेश्चन में हमेशा पूछा जाता है बच्चों कि वो कौन सी धातु है जो चाकू से भी काटी जा सकती है, तो इसमें से आप लोग सही ऑप्शन देख के लगा लेंगे। अब धातुओं का, धातुओं के रासायनिक गुणधर्म, ये तो हम पढ़ रहे थे भौतिक गुणधर्म, अब हम पढ़ेंगे इसके रासायनिक गुणधर्म। लगभग सभी वस्तुएं ऑक्सीजन के साथ मिलकर संगत धातु के ऑक्साइड बनाती हैं। लगभग सभी वस्तुएं क्या करती हैं, ऑक्सीजन के साथ मिलकर संगत धातु के ऑक्साइड बनाती हैं। तो धातु ऑक्सीजन अभिक्रिया का साइन हो है आप लोग का, धातु ऑक्साइड उदाहरण के लिए जब कॉपर को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है, जो कॉपर है बच्चों उनको आप वायु की उपस्थिति में गर्म करोगे, कॉपर को सी यू को वायु की स्थिति में यानी कि वायु में ऑक्सीजन होती है गर्म करोगे तो हमें क्या मिलता है, जब कॉपर को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो ऑक्सीजन के साथ मिलकर काले रंग का कॉपर ऑक्साइड बनाता है। और यहाँ पे सी यू ओ हमें मिलेगा, ये कॉपर ऑक्साइड है या काले रंग का होगा, ये भूरा रंग का आप लोग का क्या है बच्चों, कॉपर है। ठीक है, और यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड है। यहाँ पे अभिक्रिया आप देख सकते हैं two C U O two, अभिक्रिया का साइन है टू सी यू ओ, ये है। इस प्रकार एल्यूमिनियम प्रदान करता है, इस प्रकार यह एल्यूमिनियम भी प्रदान करता है।
सो बच्चों, अब बात की जा रही है कि उभयधर्मी ऑक्साइड किससे कहते हैं। तो धातु ऑक्साइड की प्रकृति क्षारकीय होती है, लेकिन एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड जैसे कुछ धातु ऑक्साइड अम्लीय तथा क्षारकीय दोनों प्रकार के व्यवहार प्रदर्शित करते हैं। ऐसे धातु ऑक्साइड जो जल तथा क्षारक दोनों से अभिक्रिया करके लवण तथा जल प्रदान करते हैं, यह उभयधर्मी कहलाते हैं। ठीक है, ये क्या करेंगे बच्चों, क्षारक, ठीक है, और अम्ल दोनों से अभिक्रिया करके हमें जल और क्या प्रदान करेंगे, लवण प्रदान करेंगे। तो इस प्रकार के अभिक्रिया को हम कहते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड। इस प्रकार के ऑक्साइड को कहते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, अधिकांश धातु ऑक्साइड जल में अघुलनशील है, लेकिन इनमें से कुछ जल में घुलन घुल कर क्षार प्रदान करते हैं। जल के साथ अभिक्रिया करके धातुएं हाइड्रोजन गैस तथा धातु ऑक्साइड उत्पन्न करती हैं। जो धातु ऑक्साइड जल में घुलनशील है तथा जल में घुलकर धातु ऑक्साइड प्रदान करते हैं, लेकिन सभी धातुएं जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती। अभिक्रियाशील धातु को अपने से कम क्रियाशील धातु के तथा उसके यौगिक के विलयन या गलित अवस्था से विस्थापित कर देती है। अब नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे बच्चों, सक्रियता श्रेणी दिया गया है। ठीक है, क्या दिया गया है, सक्रियता श्रेणी। सक्रियता श्रेणी को समझ लेते हैं, क्या है सक्रियता श्रेणी। सक्रियता श्रेणी की बात करें बच्चों, सक्रियता श्रेणी, तो सक्रियता श्रेणी वह सूची है जिसमें धातुओं की क्रियाशीलता को अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम जैसे तत्व अधिक क्रियाशील होते हैं, जबकि चांदी, सोना जैसे तत्व कम क्रियाशील होते हैं। तो के, एन ए, सी ए, ठीक है, एम जी। बच्चों ये है आप लोग का एक ट्रिक था, इस तरह से हमने सक्रियता श्रेणी आप लोग को बताई थी। ठीक है, तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है सक्रियता श्रेणी की, तो उसे भी आप जाके प्लेलिस्ट देख से देख लीजिए। काना कार मांग है अल्टो जैन फरारी, ये वाला जो ट्रिक था। ठीक है, चलिए उसे आप देख लीजिएगा। फिलहाल यहाँ देखिए आप लोग, ठीक है, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो सोना चांदी है ये सब क्या है, कम क्रियाशील तत्व हैं। और सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन के ऊपर तथा ऊपर स्थित तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है। तो तनु अम्ल से हाइड्रोजन को क्या कर देता है बच्चों, विस्थापित कर देता है, अलग कर देता है। अब उसी के आगे हम पढ़ने वाले हैं धातुओं की प्राप्ति। जो धातुएं हैं इनकी प्राप्ति कहाँ से होती है, इनके बारे में थोड़ा सा हम पढ़ेंगे। तो धातुओं की प्राप्ति पृथ्वी की भूपर्पटी धातुओं का मुख्य स्रोत है। जो पृथ्वी की भूपर्पटी है ये धातुओं का क्या है बच्चों, मुख्य स्रोत है। समुद्री जल में भी सोडियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड आदि जैसे कुछ विलेय लवण उपस्थित रहते हैं। पृथ्वी की भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्वों या यौगिकों को खनिज कहते हैं। कुछ स्थानों पर खनिजों में कोई विशेष धातु काफ़ी मात्रा में होती हैं, जिसे निकालना लाभकारी होता है। इन खनिजों को अयस्क कहते हैं। इन सभी खनिजों को क्या कहते हैं बच्चों? अयस्क कहते हैं। अब बात करेंगे धातुओं के निष्कर्षण का। धातुओं का निष्कर्षण, कुछ धातुएं भूपर्पटी से स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं, जो कुछ धातुएं अपने यौगिकों के रूप में मिलती हैं। सक्रियता श्रेणी में नीचे जाने वाले धातुएं सबसे कम क्रियाशील होती हैं, ये स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं। उदाहरण के लिए सोना, चांदी, प्लेटिनम एवं कॉपर स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं। कॉपर एवं सिल्वर अपने सल्फाइड या ऑक्साइड के अयस्क के रूप में संयुक्त अवस्था में भी पाए जाते हैं। अब यहाँ पे बच्चों बताया गया कि ये संयुक्त अवस्था में भी पाए जाते हैं। अब आगे अगर हम देखें तो सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर की धातु में K N A C A M G O S, यानी कि काना कार, ठीक है, यहाँ पे देखिए के एन ए काना कार मांगे, ठीक है, अल्टो, यहाँ पे एल है आप लोग का, जैन फरारी, तो यहाँ पे सारी चीज़ें हैं। तो सक्रियता श्रेणी में ऊपर की जो धातुएं इतनी अधिक अभिक्रियाशील होती हैं कि ये कभी भी स्वतंत्र तत्वों के रूप में नहीं पाई जाती हैं। सक्रियता श्रेणी के मध्य की धातुएं जो कि Z N, F E, P B आदि हैं की अभिक्रियाशीलता मध्यम होती है तथा पृथ्वी की भूपर्पटी के मुख्यतः ऑक्साइड, सल्फाइड या कार्बोनेटों के रूप में पाई जाती हैं। कई धातुओं के अयस्क ऑक्साइड होते हैं। ऑक्सीजन की अधिक अत्यधिक अभिक्रियाशील एवं पृथ्वी पर इसके प्रचुर मात्रा में जाने के कारण, पाए जाने के कारण ऐसा होता है। अभिक्रियाशीलता के आधार पर धातुओं को निम्न तीन वर्गों में विभाजित किया गया है, निम्न अभिक्रियाशील, मध्यम और उच्च। ठीक है, निम्न अभिक्रियाशील धातुएं, मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं और थर्ड है आप लोग का उच्च अभिक्रियाशील धातुएं। उपरोक्त वर्ग में प्रत्येक वर्ग में आने वाली धातुओं को प्राप्त करने के लिए विभिन्न तरीकों का उपयोग किया जाता है। अब यहाँ पे बच्चों ये हो गया, तो हम नेक्स्ट पॉइंट पे देखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट पे बताया जा रहा है कि अयस्क से धातु का निष्कर्षण कई चरणों में होता है। कई चरण लग जाते हैं अयस्क से धातु को बनाने में। अयस्कों का समृद्धिकरण, पृथ्वी की खनिज, पृथ्वी खनिज, पृथ्वी ख, से खनिज अयस्कों में मिट्टी, रेत आदि जैसे कई अशुद्धियाँ होती हैं जिन्हें गैंग कहते हैं। मिट्टी में क्या हो बच्चों, ये सारी अशुद्धियाँ मिलती हैं तो उन्हें हम गैंग कहते हैं। धातुओं के निष्कर्षण से पहले अयस्क से अशुद्धियों को हटाना आवश्यक होता है। अयस्कों से गैस गैंग का हटाने के लिए जिन प्रक्रियाओं के कारण होता है वे अयस्क एवं गैंग के आधार अयस्क एवं गैंग के भौतिक या रासायनिक गुणधर्मों पर आधारित हैं। इस पृथक्करण के लिए विभिन्न तकनीकों तकनीक अपनाई जाती हैं।
अब यहाँ पे काफ़ी अनबिक्रिय होते हैं। इन धातुओं के ऑक्साइड को केवल गर्म करने से ही धातुओं को प्राप्त किया जा सकता है। उदाहरण के लिए सिनाबार एच जी एस मरकरी जो होता है पारद अयस्क है, वायु में गर्म करने पर यह सबसे पहले मर्क्यूरिक ऑक्साइड एच जी ओ में प्रवाहित होता है और अधिक गर्म करने पर मर्क्यूरिक ऑक्साइड में प्रवाहित हो जाता है। क्लियर हो गया बच्चों? ठीक है, अब बात करेंगे इसके आगे की। यहाँ पे देखिए अगला जो आप लोग का क्या है, अगला पॉइंट है आप लोग का, देखिए एक सक्रियता श्रेणी के मध्य में स्थित धातुओं का निष्कर्षण। तो वही चीज़ है, मध्य वाली चीज़ों को अभी यही हमने बता दिया था आप लोग को, ठीक है। अब हम बात करेंगे निस्तापन की। निस्तापन किसे कहते हैं? तो पहली चीज़ देखिए, इसके बाद कार्बन जैसे उपयुक्त अपचायक का उपयोग कर धातु ऑक्साइड को प्राप्त किया जाता है। उदाहरण के लिए जब जिंक ऑक्साइड, या जिंक है बच्चों, जिंक, ठीक है, क्या करेंगे उदाहरण के लिए जिंक ऑक्साइड को कार्बन के साथ गर्म किया जाता है। किसके साथ गर्म किया जा रहा है? कार्बन के साथ। तो यह जिंक धातु से अपचयित हो जाता है, तो जिंक प्लस सी आप लोग का बन जाता है, ठीक है। अब बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट की, धातुओं का परिष्करण। ऊपर वर्णित विभिन्न अपचयन प्रक्रमों में प्राप्त धातुएं पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं होती हैं। इन्हें अपद्रव्य, इनमें अपद्रव्य होते हैं जिन्हें हटाकर ही शुद्ध प्राप्त की जा सकती है। धातुओं से अपद्रव्य को हटाने के लिए सबसे अधिक प्रचलित विधि अपघटनी परिष्करण है, ठीक है, ये सबसे अच्छी विधि है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, विद्युत अपघटनी परिष्करण। तो copper, zinc, tin, nickel, silver, gold आदि जैसी अनेक धातुओं का परिष्करण विभिन्न विद्युत अपघटन द्वारा किया जाता है। इस प्रक्रम में अशुद्ध धातु को एनोड तथा शुद्ध धातु की पतली परत को कैथोड कहा जाता है। धातु के लवण विलयन की उपयोग विद्युत अपघट्य के रूप में होता है। विद्युत अपघट्य से जब धारा प्रवाहित की जाती है तब एनोड पर स्थित अशुद्ध धातु अपघट्य में घुल जाती हैं। इतनी ही मात्रा में शुद्ध धातु तथा विद्युत अपघट्य से कैथोड पर निक्षेपित हो जाती हैं। विलेय अशुद्धियाँ विलयन में चली जाती हैं तथा अविलेय अशुद्धियाँ एनोड तली पर निक्षेपित हो जाती हैं, जिसे एनोड कहते हैं। एनोड पंख कहते हैं या फिर एनोड कहते हैं। बच्चों एक पॉइंट और आप लोग का इसमें है संक्षारण। संक्षारण में होता है क्या है कि किसी भी लोहे को या फिर किसी भी धातु को आप ले लीजिए, उसमें आज न कल जंग लगना है। तो जंग क्यों लगता है कि वह धातु जो होती है नमी तथा खुले में वायु के संपर्क में आती है और धीरे धीरे उसमें जंग लगने लगता है। देखिए खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तुएँ काली हो जाती हैं। अगर चांदी है और उसमें जंग लगेगा तो वह काला हो जाएगा, ठीक है, काली हो जाती हैं। सिल्वर की का वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया का सिल्वर नाइट सल्फाइड को परत बनाने के कारण होता है। इस प्रकार लंबे समय तक आर्द्र वायु में रहने पर लोहे की जो वस्तुएं होती हैं वो खराब हो जाती हैं। क्लियर हो गया बच्चों?
तो यहाँ पे आप लोग का ये चैप्टर समाप्त होता है। अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बिना कुछ सोचे समझे कमेंट कीजिए, और कमेंट करने के बाद जल्द ही आपका रिप्लाई एक या दो दिनों के बीच में मिल जाता है। और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।